नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं मेष राशि वाले जातकों के लिए मई का महीना क्या लेकर आ रहा है विशेष। फलादेश प्रारंभ करने से पहले आपको एक बात अवश्य बताना चाहूंगा कि पहली ही मई से 2024 की ब्रह्मांड में सबसे बड़ी हलचल एक्टिवेट होने जा रही है, जो कि गुरु महाराज का राशि परिवर्तन होगा और ये राशि परिवर्तन आपके लिए इस महीने को यादगार अवश्य रूप से बनाने जा रहा है। आज के कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे मई के महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, आपका करियर, फाइनेंस, भाग्य, शिक्षा, यात्रा, दाम्पत्य जीवन की स्थिति और प्रेम संबंधों की अवस्था किस प्रकार इस महीने में आपके सामने प्रदर्शित होगी। साथ ही आपके लिए शुभ रंग, शुभ अंक और शुभ दिवस की चर्चा करेंगे, जिनका पालन कर कर आप बना सकते हैं इस महीने को यादगार। और अंतिम चरण में इस महीने की ब्रह्म की, जिसका पालन कर कर आप सभी लोग हमेशा की तरह इस महीने में भी बहुत अच्छी उपलब्धियों को प्राप्त कर सकते हैं। सर्वप्रथम स्थिति में चर्चा करते हैं पहले सुख की, जिसे कहा गया है निरोगी काया। आपके लग्न के स्वामी मंगल महाराज होते हैं और द्वादश भाव में बने हुए हैं, किंतु लग्न के अंदर ही सूर्य महाराज की स्थिति आपके अंदर एक अलग सी ऊर्जा का योग बना कर देगी। आपके अंदर व्यक्तित्व की स्थितियां, आचार विचार, व्यवहार, स्वभाव की स्थितियां बहुत अच्छी बनती है, किंतु आपके लग्नेश द्वादश भाव में है और इस स्थिति के चलते आपको थोड़ा सा खानपीन का ध्यान रखने की आवश्यकता है, अन्यथा acidity, gastric, digestion problem, BP वगैरह की स्थिति के अंदर थोड़े से प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। तो स्वास्थ्य का छोटा मोटा ध्यान रखने की आवश्यकता है, बाकी ऊर्जा से सृजित करेंगे आपको इस महीने सूर्य महाराज। बात करें यदि धन दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके धन भाव के स्वामी शुक्र महाराज लग्न में विराजित हैं, इसे आपके लिए बड़ा अच्छा माना जाएगा। भाग्य स्थान के स्वामी देवगुरु बृहस्पति जो धन के कारक ग्रह हैं, वही आ चुके हैं धन भाव में और पहली ही तारीख पर। इसलिए मैंने कहा यह महीना आपके लिए बहुत ही विशेष रहेगा। जब धन का स्वामी धन भाव में आ जाए तो भाग्य से व्यक्ति को धन अर्जित करवाता है और इस महीने इस स्थिति की आप योग अपने जीवन में देखते हुए भी पाए जाएंगे, जहां भाग्य के योग से, आपकी मेहनत के योग से, क्योंकि आपके लग्न में आकर धनेश बैठा है, तो अपने व्यक्तित्व, आचार विचार, व्यवहार, अपने कर्म क्षेत्र की दक्षता के दम पर इस महीने धन से आपको दो दो, एक नहीं दो दो ग्रह परिपूर्ण करने जा रहे हैं। बात करें यदि कर्म दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके कर्म भाव के स्वामी शनि महाराज एकादश भाव में बने हुए हैं और ये कर्म क्षेत्र में आपको इस महीने बड़े अच्छे लाभ देते हुए पाए जाएंगे।
सुखों के स्वामी महीने की पहली तारीख पर चंद्रदेव आपके कर्म भाव में बने हुए हैं। ये संकेत है कि इस महीने धन का साथ तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही आप अपने कर्म दक्षता के दम पर सुखों को अपने जीवन में अर्जित करें और ना सिर्फ खुद के सुखों को अपितु अपने परिवारजनों को भी आपकी कर्म दक्षता के दम पर आप भौतिक सुखों से करने जा रहे हैं परिपूर्ण। भाग्य दृष्टिकोण पर यदि हम चर्चा करते हैं तो आपके भाग्य भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति द्वितीय भाव में आकर विराजित हुए हैं। इसे आपके लिए बेहद अच्छी अवस्था का योग माना जाएगा, जहां एक तरफ भाग्य का साथ मिलकर धन से परिपूरित हो, दूसरी तरफ भाग्य के साथ के चलते जो आपको समाज में परिवार में वर्चस्व नहीं कायम हो पा रहा था, कुटुंब परिवार में यशमान प्रतिष्ठा की कमी बनी हुई थी, इस महीने से अनुभूति कीजिएगा वही लोग जो आपके पीछे आपकी चुगली करते थे इस महीने से आपके इर्द गिर्द घूमना प्रारंभ करेंगे। वाणी की दक्षता के दम पर भाग्य के साथ को लेकर आप अपना दबदबा वर्चस्व पुनः से करने जा रहे हैं इस महीने से कायम। बात करें यदि विद्या दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है तो आपके विद्या भाव के स्वामी सूर्य महाराज विराजित हैं आपके लग्न में। कब तक? तो 14 मई तक ये आपके लग्न में रहेंगे, उसके पश्चात ये चले जाएंगे द्वितीय भाव में। और ये दोनों ही स्थिति संकेत दे रही है कि जितने भी विद्यार्थी हैं उन्हें विद्या क्षेत्र में अपनी कर्म दक्षता के दम पर अपने व्यक्तित्व को प्रेजेंट करने का एक बहुत सुनहरा अवसर सूर्य महाराज प्रदान कर रहे हैं। और इस स्थिति के आधार पर आप देखेंगे विद्या दृष्टिकोण आपका बड़ा ही पुष्ट होने जा रहा है। 14 मई के पश्चात जब ये द्वितीय भाव में जाएंगे, इसे भी आपके लिए बहुत अच्छा माना जाएगा। तो जो विद्यार्थी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी यह समय बहुत अच्छा कारगर सिद्ध होगा। या फिर आप एक मेष राशि के माता पिता हैं और अपनी संतान की विद्या से संबंधित चिंताग्रस्त अवस्थाएं आपको सता रही है, तो इस महीने आपकी संतान अपनी विद्या की दक्षता के दम पर आपको करने जा रही है गौरवान्वित। बात करें दाम्पत्य जीवन की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो दाम्पत्य भाव के स्वामी शुक्र महाराज आपके लग्न में आकर विराजित हुए हैं और अपने ही घर को देख रहे हैं। ये एक बहुत अच्छी स्थिति का योग माना जाएगा, जहां आपको अनुभूति होगी कि दाम्पत्य जीवन के अंदर आपके मधुरता का योग बन रहा है। दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार का अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहा था, वो समाप्त हो रहा है। आप अपने पार्टनर के साथ में अच्छा समय इस महीने में स्पेंड करने जा रहे हैं। बात करें यदि यात्रा दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके यात्रा भाव के स्वामी देवगुरु बृहस्पति धन में आकर विराजित हुए हैं और लग्नेश गोचर कर रहे हैं द्वादश भाव में। इस महीने में आपके द्वारा व्यापारिक यात्राओं में मोटा धन अर्जित करने का एक बड़ा अच्छा योग बन रहा है।
आप अपने भौतिक सुखों को अर्जित करना चाह रहे हैं तो उस स्थिति के आधार पर भी यह महीना आपके लिए यात्रा दृष्टिकोण से बहुत अच्छा बनकर आता है। शुभ रंग की यदि हम चर्चा करें तो इस महीने में कौन से रंगों का ज्यादा सेवन हमको करना चाहिए ताकि ये ग्रह स्थिति हमारे लिए एक सकारात्मक ऑरा क्रिएट कर पाए, तो बहुत अच्छी स्थिति बनती है। जितना संभवत रहे सफेद, लाल, येलो, ब्लैक और ब्लू, इनका खाने में, पहनने में, आसपास के वातावरण में जितना ज्यादा आप प्रयोजन करोगे उतने पक्षगत अवस्था में आपको देखने को मिलेंगे लाभ। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं तो एक, पांच और नौ, इनको सिंगल डिजिट में या फिर टोटल के मूलांक में, जो भी तारीख हो इसके टोटल के मूलांक पर कोई भी बड़ा कार्य आप करते हो, इस समय परसेंटेज सफलता की स्थिति में ये अंक आपके लिए जोड़ते हुए पाए जाएंगे। शुभ दिवस की यदि हम चर्चा करते हैं, कोई भी बड़ा कार्य करने का विचार कर रहे हो, प्रयास कीजिए रविवार, गुरुवार और शनिवार के दिन किया हुआ कार्य आपको निश्चित रूप से दिलाएगा सफलता। अब ब्रह्म की के बारे में जानते हैं। सुंदर कांड का पाठ करना इस मई के महीने में हर मंगलवार आपके लिए बहुत अच्छा है और आपके भाग्येश धन भाव में जा रहे हैं, इनका स्वागत कीजिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना, ओम गुरुवे नमः का चलते फिरते जाप करना आपको दिलाएगा भाग्य के साथ के माध्यम से धन की स्थितियों को परिपूर्ण। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।